वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरुवे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। गणेश जी जो हम सभी के आराध्य देवत हैं, कोई भी शुभ कार्य शुरू करने से पहले हम गणेश जी की आराधना करते हैं। तो गणेश जी की आराधना हम क्यों करते हैं? क्योंकि गणेश जी स्वयं रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। चौसठ कला और चौदह विद्या इसके भी अधिपति हैं। ऐसा कहा भी जाता है, और जो चक्र साधना करते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि मूलाधार चक्र के जो देवता हैं वो खुद स्वयं गणपति जी हैं। यानी मूल से ही शुरुआत होती है गणेश जी की। यानी हम जब कभी कोई नई चीज़ करते हैं तो सबसे पहले हम गणेश जी की आराधना करते हैं। कोई भी साधना हो, अनुष्ठान हो या फिर कोई भी कार्य हो, तो उसमें हम पहले गणेश जी की आराधना करते हैं। काफ़ी लोग ऐसा पूछते हैं कि गणेश याग हमें क्यों करना चाहिए। आपने सुना भी होगा कि हम नवचंडी याग करते हैं, दुर्गा सप्तशती का याग करते हैं। वैसे ही गणेश याग काफ़ी लोग हर साल में एक बार अपने घर में गणेश याग करवाते हैं, या फिर कुछ लोग गणपति जी के मंदिर में जाते हैं, वहाँ गणेश याग करवाते हैं। वैसे तो सही गणेश याग करने का मुझे मेरे गुरुदेव ने बोला था कि गणेश याग अगर आप अपने घर में कर रहे हैं तो उसका शुभ दिवस और शुभ मुहूर्त है ब्रह्म मुहूर्त, यानी सुबह के तीन से साढ़े तीन बजे तक का जो समय रहता है वो है ब्रह्म मुहूर्त। तो ब्रह्म मुहूर्त पे हमें गणेश याग करना चाहिए। लेकिन आज के ये ज़माने में सुबह उठ के इतना जल्दी पूजा शायद ही किसी को करने के लिए इतना समय मिले, लेकिन हम अच्छे मनोभाव से गणेश याग करना चाहते हैं, इसीलिए हम शुभ दिन ढूंढते हैं। पंडित से पूछ के लेते हैं कि शुभ दिन बताइए पंडित जी, मुहूर्त कौन सा है, तो पंडित जी अपने हिसाब से फिर बताते हैं और वही सुनिश्चित समय पे अच्छे मुहूर्त देख के हम हमारे घर में गणेश याग करते हैं। तो गणेश याग क्यों करना चाहिए, ये सवाल का उत्तर एक ही है कि कभी-कभी हम गणेश जी को याद करना भूल जाते हैं।
कुछ गलतियां हमसे हो जाती हैं, लेकिन गणेश जी दिखने में जितने ही सुंदर और भोले हैं, लेकिन उनकी साधना उतनी ही कड़क है और उतने ही कड़क देवता माने गए हैं। अगर कभी गलती से हम गणेश जी को भूल जाते हैं तो ऐसा मत समझिए कि वो हमें माफ़ कर देते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा कि हमारे घरों में कुछ बच्चे मतिमंद पैदा होते हैं या फिर कुछ बच्चे हमेशा कुछ न कुछ अपयश होता है, अच्छे से पढ़ाई करते नहीं हैं, अच्छे से शिक्षा प्राप्त करते नहीं हैं। कुछ घर की महिलाएं होती हैं, उन्हें हमेशा कष्ट होता है। अगर आपके घर में कोई बिजनेस कर रहा है तो उसे भी यश नहीं मिलता है। कभी-कभी कुछ लोगों के घर में कुछ व्यक्ति आत्महत्या करते हैं। ऐसे काफ़ी चीज़ें छोटी-मोटी, कभी-कभी हमारे गुप्त शत्रु हो जाते हैं, हमारी किसी से लड़ाई हो जाती है, घर में वाद विवाद चलते रहते हैं, एक दूसरे से बनती नहीं है, भाई भाइयों में झगड़ा होता है, बहनों में झगड़े होते रहते हैं, माता पिता में झगड़े होते रहते हैं, नया घर लेने की चाह रखते हैं फिर भी होता नहीं है, खुद की धन संपत्ति का संचय भी घर में होता नहीं है। तो ऐसी सारी चीज़ें हमें तकलीफ देती रहती है। तो ये सारी चीज़ों पे अगर हम मात करना चाहते हैं तो आप अपने घर में गणेश याग कीजिए, क्योंकि कोई भी सुख की शुरुआत तभी होगी जब आप गणेश जी की आराधना करेंगे, क्योंकि वे स्वयं सिद्धि रिद्धि के देवता हैं, अधिपति हैं। हम ऐसा सोचते हैं कि अगर हम लक्ष्मी जी का मंत्र करेंगे तो हमें लक्ष्मी प्राप्त होगी, अगर हम शंकर भगवान की साधना करेंगे तो हमें सारी सिद्धियां प्राप्त होगी, अगर हम विष्णु भगवान की साधना करेंगे तो लक्ष्मी जी हमारे घर में हमेशा प्रसन्न रहेगी। लेकिन ऐसा नहीं है। कोई भी देवता की साधना करने से पहले अगर आप गणपति जी की साधना नहीं करते हैं तो आपको कुछ फल नहीं मिलेगा। आप सभी को पता है कि गणपति जी को सारे भगवान, सारे देवी देवताओं ने मिलके वो स्थान दिया है। स्वयं शिवजी ने ये कहा है कि जब कभी हम घर में कोई अच्छा कार्य करेंगे या ये पृथ्वी पे जब भी कोई अच्छा कार्य होगा तो सबसे पहले हम मान देंगे गणेश जी को, या सबसे पहले पूजा का स्थान है गणेश जी का। ये तो स्वयं शिवजी ने कहा है। तो अगर हम हमारे घर में गणेश याग करते हैं तो उससे अगर गणेश जी का कभी हमसे गलती से अपमान भी हो गया है या फिर गलती से हम उनकी आराधना करना भूल गए हैं तो उनकी नाराज़गी भी दूर हो जाएगी और घर में धन संपत्ति बनी रहेगी, वैभव आएगा, घर के बच्चों में भी खुशहाली रहेगी, अच्छे आशीर्वाद प्राप्त होंगे। तो ऐसे आपको जब कभी पूरे वर्ष में अगर आपको जब समय मिलता है तो आप अपने पंडित जी से इस विषय पर चर्चा कीजिए, उन्हें बताइए कि हम गणेश याग करना चाहते हैं तो कौन सा शुभ दिन है। ऐसे शुभ दिन देख के आप अपने घर में गणेश याग ज़रूर कीजिए। गणेश याग करने के लिए वैसे तो नाथ संप्रदाय में इसकी बहुत ही सुंदर सी संकल्पना बताई गई है कि अठारह वनस्पति की संविधा लेके ही आप गणेश याग कीजिए। तो अठारह वनस्पति तो उसकी लिस्ट काफ़ी लंबी है, लेकिन उसमें पीपल का वृक्ष है, उसमें पलाश वृक्ष है, उसमें बरगद के पेड़ का संविधा आप इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें आम्र वृक्ष भी समावेश किया गया है। तो ऐसी जो अठारह वनस्पति है, ये सारी वनस्पतियों की लकड़ी है यानी संविधा एकत्रित करके आप जब अपने घर में हवन करते हैं तो आपके घर में लक्ष्मी जी हमेशा निवास करेगी और सुख शांति बनी रहेगी। तो आप अपने पंडित जी से ये विषय पे चर्चा कीजिए कि गणेश याग कैसे किया जाता है, क्योंकि वो बहुत ही विशिष्ट तरीके से किया जाता है। तो चर्चा करके शुभ दिन देख के आप अपने घर में ज़रूर ये याग कीजिए और गणेश जी की कृपा आप अपने ऊपर बनाए रखिए। और गणपति जी की साधना करना चाहते हैं और उनको मान देना चाहते हैं या फिर उन्हें रोज़ भी याद करना चाहते हैं तो बहुत ही साधारण सा मंत्र जो हम पठन कर सकते हैं वो है ओम गंग गणपतये नमः। तो जब तक गणेश याग हम हमारे घर में संपन्न नहीं होता है या कुछ व्यक्ति वो कर भी नहीं सकते, अगर आपकी आर्थिक परिस्थिति नहीं है, आप अभी कर नहीं सकते हैं, लेकिन आप रोज़ तो गणपति जी की आराधना कर ही सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सा छोटा सा मंत्र गणेश जी का है, ओम गंग गणपतये नमः, ओम गंग गणपतये नमः। स्नान करते समय या स्नान होने के बाद या जब कभी आपको समय मिलता है, घर में दिया बत्ती करते हैं या फिर छोटे बच्चे भी घर में हैं, तो उन्हें ये मंत्र का उच्चारण ज़रूर करने के लिए बोलिए ताकि वे भी अच्छे से शिक्षा प्राप्त कर सकें, जो भी वो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें उनको यश मिले, धन संपत्ति बनी रहे। आपके घर में जो भी नौकरी करते हैं या फिर जो भी कार्य में जुड़े हुए हैं आप खुद, उसमें भी आपको अच्छे से सफलता मिलेगी। तो ऐसे ही गणपति जी को याद करते रहिए, उनकी साधना कीजिए और जब कभी आपको फ़ायदा तब अपने घर में अवश्य गणेश याग कीजिए। हम हमारे आश्रम में तो हमेशा गणेश याग करते हैं, क्योंकि हमारे आश्रम में बहुत ही सुंदर सा गणपति जी का मंदिर है जो स्वयंभू है। आप जब कभी आश्रम में आएंगे तो आप देख ही सकेंगे, लेकिन हमारे गुरुदेव हमेशा यहाँ पे गणेश याग करवाते हैं। काफ़ी लोग उसमें जुड़ते हैं और अच्छे से गणपति जी के आशीर्वाद लेते हैं। तो ओम गंग गणपतये नमः। मिलते हैं हम अगले एपिसोड में ऐसे ही अच्छे विषय के साथ। तब तक के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख ही सकते हैं। धन्यवाद।